नमश्कार दोस्तों हम आपका सौध करते हैं हमारे best LIC plan के चानल पर और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं LIC के एक newly launched plan के बारे में जो कि अभी launch नहीं हुआ है यह launch होने वाला है कुछ दिनों में उसकी date हम आपको आगे बताएंगे और इसका plan name है दोस्तों new pension plus और जिसका table नमबर है 867 तो चलिए जानते हैं इसको कि इसमें क्या-क्या benefits हमें मिल रहे हैं कैसे यह plan work करेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों यह एक unit link individual pension plan है जिसमें की आपको regular premium plus single premium भी मिलता है अगर हम इसमें दोस्तों अपना premium की बात करें तो इसमें आपको yearly यह वो 30,000 minimum पे करना होगा और half yearly में 16,000 quarterly में 9,000 और monthly में 3,000 अगर हम बात करें single premium की तो उस case में minimum आपको एक लाग पे करना होगा अगर हम दोस्तों age की बात करें दोस्तों age में minimum आपको जो entry age रहेगी वो 25 साल रहेगी और जो maximum है वो 75 साल रहेगी और इसमें दोस्तों जो visiting जैने की income जब start होती है तो वो minimum 35 साल से आपकी income स्टार्ट होगी और जो maximum है वो आपकी 85 फेस तक जाएगी term की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको minimum 10 साल मिलते हैं और maximum आप इसमें 42 साल pension ले सकते हैं इसमें दोस्तों हमें चार bonds fund देखने को मिलते हैं जिसमें की एक हमारा bond है एक secured है और एक balance है और एक growth है दोस्तों इसके बारे में भी हम आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे कि यह bonds किस तरह work करते हैं और क्या इनमें आपको benefit मिलता है next हमारा दोस्तों इसमें आपको जो visiting period है वो आपको दोस्तों आप कभी भी extend करा सकते हो दोस्तों 86% रहता है और अगर हम single premium की बात करें तो उसमें आपको 88% maximum जो हमारा guaranteed edition bonus वो मिलेगा आपको अगर हम attractive guaranteed edition की बात करें वो भी available रहता है इसमें जो कि आपको 6 साल और उसके बाद 10 साल मिलेगा और उसके बाद से अगर आप policy continue करते हैं तो उसमें आपको हर year मिलता रहेगा अब इसमें दोस्तों माल लेते हैं कि कई बारी जो हमारी policy है वो बंद हो जाती है किसी वजह से तो उस case में भी दोस्तों आपको minimum 4% का guaranteed return तो मिलेगा ही मिलेगा अगर हम बात करें इसमें login period की तो दोस्तों इसमें 5 साल का login period रहता है जिसमें आपको कोई भी payment नहीं होगी तो वो एक इसमें close में को लगता है कि वो है वाकि आने वाले हम देखेंगे इसमें दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया partial withdrawal का option भी दिया गया है अभी तक ये किसी भी policy में नहीं आयाएगा जिसमें की आप दोस्तों जैसे कि अगर हम 10 लाग का विमा हमने ले रखा है 10 लाग का single premium ले रखा है या regular premium ले रखा है तो हमें बीच में कभी भी जूरत पड़ती है तो उस case में दोस्तों आप थोड़ा सा हिस्सा अपनी policy का withdrawal कर सकते हैं आपकी policy को भी कुछ नहीं होगा और ये policy आपकी जैसे ही रन न करती रहेगी लेकिन जो आपका income रहेगी वो दोस्तों decrease हो जाएगी जब आप withdrawal करेंगे इसमें दोस्तों आपको settlement option में मिलता है और भी कई चीज़े इसमें आपको मिलती है वो हम आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगी तो अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें कि आपको ये कब से मिलना शुरू हो जाएगा ये दोस्तों इसकी जो launching date है वो 5 September 2022 है जिसे आपको ये plan मिलना शुरू हो जाएगा आप किसी भी agent या किसी भी near आपकी LAC branch में जाके इस plan को ले सकते हैं ये दोस्तों एक बहुती बढ़िया LAC के तरफ से launch किया गया plan है जिसमें कि आपको एक अच्छा return मिलता है और ये दोस्तों LAC का बहुती बढ़िया plan मैं कहूंगा तो मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में तब तक के लिए जैहन